जब घर में, मंदिर में या कहीं भी और किसी और स्थल पर आरती हो रही होती है तो आरती के बाद में जय घोष बोले जाते हैं। उस देवत्व की जय घोष के बाद में और कई तरह के जय घोष रहते हैं। उसके साथ में एक महत्वपूर्ण जय ये भी होती है कि आज के आनंद की जय। आज जो क्षण बीता है, आज जो क्षण कर्म के साथ लगातार चला है, आज जो ये कर्म के सिद्धांतों के साथ में चला है, आज जो हमने खुशियां प्राप्त की है, अनुभूतियां, अनुभव प्राप्त किए हैं, उन सभी का सम्मिलित स्वरूप का रूपक जो आनंद है, हम उसकी वहां जय बोलते हैं। किंतु एक बार स्वयं से पूछे जाने की आवश्यकता रहती है कि रात्रि अंतराल में सोते समय हम कहीं अपनी चिंताओं की जय बोलकर तो नहीं सोते हैं। हम जो व्यग्रताएं हैं और जो भय है उसकी जय तो अपने मन के भीतर नहीं बोलते हैं। इस दिन कितने बेसलेस फियर हम लेकर चले, एक बार यदि संध्या समय में उसका अंदाज़ा लगाया जाए तो मालूम चलता है कि हाँ, वाकई में उससे कुछ भी निकलने वाला नहीं था, किंतु उस क्षण में हम चिंताओं के साथ में थे। हम वर्षों पूर्व की अपनी यात्रा को देखें तो कई बार लगता है कि नौकरी पेशा जीवन में उस समय जब चिंता कर रहे थे तो वो बिल्कुल बचकानी स्थिति थी, कहीं पर भी उसके सरोकार दूर दूर तक भी नहीं थे, किंतु हम उस समय उन चिंताओं को लेकर चल रहे थे। और आज के परिप्रेक्ष्य के अंदर देखें तो लगेगा कि उस समय की चिंताएं निर्मूल थी और आज की चिंताएं बहुत बड़ी जड़ों को लिए हुए है, जबकि जो आज का वर्तमान है, कुछ क्षणों के बाद या कुछ वर्षों के बाद में जब भूतकाल हो जाएगा तो लगेगा ये चिंता भी कुछ नहीं थी, सिर्फ भीतर की बेसलेस पोजीशंस थी जिन्होंने ये सारे ही भय हमको परोसने का कार्य किया और वहाँ से हम अपने आनंद को भूलते चले गए। जीवन में जब हम आनंद की जय वहाँ उस आरती के साथ में लगातार जय घोष के साथ लेकर चलने वाले होते हैं तो एक बार महसूस भी करें कि क्या वाकई में इन क्षणों के साथ में हमने खुद को आनंदित किया है, लगातार खुद को एक श्रद्धा के भाव के साथ में लेकर चले हैं। भले ही श्रद्धा है, आस्था है, विश्वास है, कर्म के सिद्धांत हैं, कर्म है, कोई भी दूसरा स्वरूप है, वो सब कुछ आनंद के मूल के साथ वर्तमान में चलने वाला होता है। एंग्जाइटी रहेगी, एंक्शियसनेस रहेगी, कामकाज है तो ये सब कुछ रहेगा, किंतु ये कितने समय तक हावी है और हम कब इससे मुक्त होकर अपनी यात्रा को तय कर पा रहे हैं। जब व्यक्ति ये समझ लेता है तो वो अंततोगत्वा छोटी-छोटी चिंताओं के साथ में खुद को लंबे समय तक लेकर चलने वाला होता नहीं है। समस्याएं हैं तो समाधान साथ में रहेंगे, जीवन है तो उद्देश्य रहेंगे, किंतु उन उद्देश्यों के साथ में यदि सिर्फ टाइमलाइन की चिंताएं जुड़ती चली जाती है तो व्यक्ति खुद को उस कार्य की खुशी से दूर करता चला जाता है। इसी वजह से हम जिस भी कर्म के साथ में हों वहाँ पर आनंद यदि खोजने जाएंगे तो वो प्राप्त होने वाला होगा, और यदि हम उस खोजबीन के साथ में होंगे ही नहीं, ये सोचेंगे कि कब यहाँ से चेंज करें, तो सिर्फ फ्रस्ट्रेशन निकल कर आने वाली होगी। आपने एक जॉब को चेंज किया इस वजह से कि वहाँ फाइनेंशियल गेन मिले, किंतु अब जो प्रोफाइल मिली है वो इतनी सेटिस्फेक्शन वाली नहीं है, किंतु मालूम है कि उस ओहदे के ऊपर हैं कि दो वर्षों तक परिवर्तन की ओर जा नहीं सकते, या तो इतना साहस हो कि हम कन्वेंशन के बियॉन्ड जाकर वहां पर चेंज की ओर जा पाएं और नहीं जा सकते हैं, तो वहीं पर आज इस क्षण में उस कर्म के साथ में आनंद को खोजने का प्रयास जरूर करें और वहीं से यात्रा बेहतरी की ओर जाने की शुरुआत करती है। अन्यथा हम अपने लिए आज के साथ सिर्फ रिग्रेट्स को खुद के लिए देने वाले होते हैं, और जैसे ही उन रिग्रेट्स से व्यक्ति दूर हटा, आप देखिए आनंद अपने सैद्धांतिक आधार के साथ जीवन में जुड़ता चला जाता है। तो एक बार इस शब्द को भीतर तक महसूस करने की आवश्यकताएं इस रविवार के दिवस में गहराई से रहेंगी। एकांत के साथ में कुछ समय ज़रूर चला जाए, खुद के भीतर के भावों को पहचाना जाए कि प्रत्येक कर्म के उद्देश्य के बाद में हमारी निहितार्थ ऊर्जा क्या है, और वहीं से जो स्पंदन प्राप्त होगा वो आपको काफ़ी हद तक समृद्धि के साथ में इस दिवस में लेकर चलने वाला रहेगा। हम यहाँ मूल रूपेण 17 OCTOBER 2021 का dainik rashifal लेकर हाजिर हुए हैं। चंद्रमा पूरे दिन कुंभ राशि स्थान में ही रहेंगे, तो सूर्यदेव यहाँ पर अपनी परिवर्तनशीलता को सामने लेकर आ रहे हैं। तुला राशि स्थान में प्रवेश करने वाले हो जाएंगे, जो कि इनका नीचस्थ राशि स्थान है। आश्विन मास शुक्ल पक्ष चल रहा है, रविवार जैसा हमने आपको बताया रहेगा। तो साथ में ही शतभिषा उपरांत पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र की परिधियां, और हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। कामकाजी जीवन में ये समय विशेष आपको छोटे-छोटे अवरोधों से बाहर निकालता चला जाएगा।
इस समय की प्रमुख विशेषता ये भी है कि गृहस्थ के साथ में जो भी समय बीतेगा वो आपको आनंदित करने वाला रहेगा और यहाँ यात्रा संबंधी कामकाज को बेहद अच्छे से आप आगे बढ़ा सकते हैं। घर परिवार के साथ में जो हंसी खुशी का वातावरण रहता है और जो हम यहाँ पुरानी चर्चाओं को लेकर चल पाते हैं वो भी पूर्णतया खुद को एक सुकून और संतुष्टि देने वाला हो सकता है यदि हम वहाँ समय व्यतीत करते हैं तो। रविवार के इस दिवस विशेष में भी नौकरी पेशा जीवन में कुछ कार्य सामने आ सकते हैं जिसके लिए अपनी पॉसिबिलिटीज़ को पहले से अप्रोच करके आप रखिएगा। पूरी ही टीम को उसके लिए प्रिपेयर करना होता है, तब भी आप अपनी जो एक तरह से अप्रोच होती है उसको बिल्कुल प्रिसाइज करके चलने का प्रयास करें। नौकरी पेशा जीवन के अंदर जो चिंताएं बनी हुई थी वो इस सिरे के साथ में यहाँ कम होती चली जाएंगी। मंगल प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि आपको रक्त संबंधी विकारों से यहाँ पूर्णतया सावधान रहकर चलने का प्रयास करना चाहिए। ऋण संबंधी स्थितियों में निर्णय के अंदर आप अपनी गति को धीमा करके चलें। यहाँ पर शिक्षा संबंधी कोई भी निर्णय लेना है आप वहाँ बेहद आसानी से आगे बढ़ने का कार्य कर सकते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए यहाँ आत्मविश्वास में वृद्धि है। कामकाजी जीवन के अंदर जो चिंताएं अब आपके लिए दूर हो रही है वो आपको आगे एक नई आभा देने वाली होगी, पॉजिटिव रिफ्लेक्शंस को साथ में लेकर चलवाने वाली रहेगी। यहाँ माता और पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रखने की आवश्यकता, किंतु ये बात ज़रूर है कि जो डिस्ट्रैक्शंस बने हुए थे कार्यक्षेत्र को लेकर दूसरे लोगों के द्वारा वो कम होते चले जाएंगे। किस रिलेशन के साथ में आप चल रहे हैं, ये समय आपके लिए सहयोगी है और वहीं पर इन्वेस्टमेंट को लेकर कोई भी बड़ा डिसीज़न आप यहाँ पर लेना चाहते हैं, घर परिवार और गृहस्थ के साथ में एक बार चर्चा ज़रूर हो, इस बात पर आप पूरे तरीके से गौर करें। यदि आप आईटी फील्ड के साथ में जुड़े हुए व्यक्ति हैं, रिसर्च संबंधी कामकाज के साथ में हैं, डेटा साइंसेज में हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ में जुड़े हुए हैं, जहां तकनीक का सरोकार रहता है, जहां बृहस्पति, शनिदेव, मंगल और बुध की स्थितियां समागम को लेकर चलने वाली होती है, ऐसे क्षेत्र विशेष के अंदर आपके लिए ये अंतराल काफ़ी हद तक पॉजिटिव रिफ्लेक्शंस को सामने रखने वाला हो सकता है। और वहीं हम वृषभ राशि के जातकों से निवेदन करेंगे कि जो भी यहाँ पर आप व्यापारिक जीवन के अंदर निर्णय लेते हैं उसके अंदर रुपए पैसे के अलावा किन लोगों को साथ में जोड़ना है, इस पर आप ज़रूर फोकस करके चलिएगा। सुबह सुबह आलस्य की प्रवृत्तियों से थोड़ा सा दूर रहें और वहीं शाम के समय अंतराल में जो भी मनोरंजन के साथ में चल रही स्थितियां होती जो मन को सुकून देती है या फिर कई बार एक स्थिति से ध्यान हटाकर दूसरी पोजीशन की ओर लेकर चलने वाली होती है, वहां पर भी आप स्वयं को गतिशील करने का प्रयास ज़रूर करते चले जाइएगा। आध्यात्मिक चिंतन में थोड़ी सी कमी बनी रहने वाली रहेगी। तो वहीं मिथुन राशि, प्रथमतया यहाँ भाग्य का सहयोग आपके लिए बना हुआ है। नौकरी पेशा जीवन के अंदर छोटी-छोटी चिंताएं जो बारंबार मन और मस्तिष्क पर हावी हो रही थी, उससे भी अब आप एक दूरी बनाते चले जाएंगे। यहाँ बुध प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि कमीशनिंग संबंधी कामकाज में अपने हस्तक्षेप को बहुत अच्छे से लेकर चलें। जहाँ किसी व्यक्ति विशेष से लंबे समय से बातचीत चल रही थी, आपको लगता है कि वो कन्विंस नहीं हो पाएगा, आप 50 से 60% तक अपना काम कर चुके थे, किंतु अब उम्मीद छोड़ जाते हैं और वहीं से जो पॉजिटिविटी थी वो पूर्णतया नकारात्मक स्तर के साथ में आकर खड़ी हो जाती है। उससे आपको संभलने की ज़रूरत है। यहाँ आपसे हम निवेदन करेंगे कि जो गृहस्थ जीवन के अंदर छोटी-छोटी बातें बारंबार आपको यहाँ परेशान करके चल रही थी, या फिर जो दूसरे स्तर के ऊपर यहाँ पारिवारिक जीवन के अंदर जो तनाव किसी न किसी कारण विशेष को लेकर बने हुए थे, आपके साथ संबंधों में तनाव नहीं है, कोई कारण विशेष है भूमि को लेकर या फिर किसी की कोई बात को लेकर जो कि एक तरह से नागवार गुजरी है पूरे ही परिवार को, तो उसमें अब आप किस तरह से सामंजस्य स्थापित कर सकते हैं, रविवार के इस दिवस विशेष में ये प्रयास आपको ज़रूर करना चाहिए। और इसी समय आपसे निवेदन करेंगे कि हायर एजुकेशन से संबंधित किसी भी डिसीजन की ओर आप जाना चाहते हैं, बेहद आसानी से अगमनशील यहाँ पर हो सकते हैं। इसी समय अंतराल के अंदर मस्क्यूलर पेन संबंधी समस्याओं से खुद को पूर्णतया आप जागरूक करके चलने का प्रयास कीजिएगा। और वहीं पर आप यदि इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट संबंधी कोई भी कामकाज के साथ, कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज के साथ अपने हस्तक्षेप को बढ़ाना चाह रहे हैं, तो यहाँ इस बात पर गौर करें कि निवेश के अंदर अत्यधिक सावधानी बरतें। किसी भी परचेजिंग की ओर इस त्योहारी समय में जा रहे हैं तब भी खुद को व्यापारिक स्तर के ऊपर अपडेट करने की रिक्वायरमेंट रहेगी। कर्क राशि के जातकों को चाहिए कि कोई भी बड़ा निर्णय यहाँ आपके सामने है और लग रहा है कि त्वरित गति के साथ में निर्णय लेने की आवश्यकताएं रहेंगी, अगला व्यक्ति उस तरह से हमको प्रेशराइज कर रहा है। निवेदन है कि ऐसे प्रेशर को दूर हटाकर यदि वो निर्णय लॉन्गर टर्म के बेस का है या बहुत बड़े रुपए पैसे के आधार को लिए हुए है, 2 से 3 दिन सोचने का मौका लीजिए और उसके बाद में ही उस ओर गतिमान होइएगा, अन्यथा थोड़ी सी दुविधाएं यहाँ आ सकती है। हालांकि रिसर्च संबंधी कामकाज में ये समय बेहतरी के आधार को लिए हुए है। सर्वांगीण लाभ के अंदर वृद्धि नहीं है, भाग्य का वैसा सहयोग नहीं है जैसा आप चाह रहे हैं, इसी वजह से यहाँ जोखिम भरे कार्य करने से आपको थोड़ा सा रोकने का प्रयास करना चाहिए। चंद्रमा प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि यदि आप मेटल संबंधी कामकाज के अंदर हैं, शेयर मार्केट संबंधी कार्य के साथ में प्रत्येक दिन आप ऐसी गतिविधियों में चलते हैं, ये जो रविवार का दिन है रूपरेखा बनाने के हिसाब से, खुद को स्ट्रेटेजाइज करने के हिसाब से अति महत्वपूर्ण कहा जा सकता है।
और वहीं पर विदेश संबंधी कार्यों में यहाँ संकेत आपको सकारात्मक करने वाले रहेंगे। स्वयं के पराक्रम के अंदर आप एक लगातार वृद्धि के सिरे को देखते चले जाएंगे, किंतु वहाँ नकारात्मकता है, लोगों के साथ में क्लैशेस निकल कर आ सकते हैं, इसलिए वहाँ पर भी थोड़ा सा रुक कर चलने का प्रयास करें। चंद्रमा प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि वाणी पर आप जितना नियंत्रण रखकर चलते हैं उतनी ही बेहतरी खुद को आप यहाँ पर देने वाले रहेंगे। सुनना ज़्यादा है, कहना कम है, समझना ज़्यादा है और समझाना कम है। इस फॉर्मूला के साथ में आप चलते हैं तो ये दिन संतोषप्रद आपके लिए कहा जा सकता है। ये एक स्पष्टता आपके लिए यहाँ पर रहेगी। सिंह राशि की यदि हम चर्चा करते हैं तो प्रथमतया व्यापारिक जीवन के अंदर आपके लिए आत्मविश्वास में पूर्णकालिक तौर के ऊपर वृद्धि बनी हुई है और इसी समय अंतराल के अंदर गृहस्थ का पूरा पूरा सहयोग आपको मोटिवेट करता चला जाएगा। यहाँ कोई भी बड़ा निर्णय आपको व्यापारिक जीवन के साथ में यदि लेना है तो सुबह का समय अंतराल अति उत्तम है। हामी भरने का एक कॉल करना है तो वो आप सुबह के समय के साथ में ही स्वयं के लिए जोड़कर रखिएगा। इसी समय अंतराल के अंदर भूमि संबंधित कामकाज हो या फिर कोई भी ऐसा कार्य जो कि सीजनल बिजनेस के साथ में जुड़ा होता है, दोपहर का अंतराल वहां पर काफी हद तक आपके लिए बेहतर है। यहाँ कोशिश कीजिएगा कि जो एकांत का समय आपको मिलता है उसको हम वरदान स्वरूप आधार के साथ में मानकर चलने वाले रहेंगे, जिससे कि जीवन के भीतर पूरी ही बेहतरी स्थापित होती चली जाए। और वहीं ये निवेदन भी आपसे हम करना चाहेंगे कि जो भी महानुभाव यहाँ आपके जीवन में जुड़े हुए हैं या जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके साथ में है, उनमें से किसी को भी कोई दिक्कत और दुविधा पारिवारिक स्तर पर है या पर्सनल लेवल की कोई और पोजीशन के साथ में है, वो आपसे चर्चा करना चाहता है, उसके लिए आप समय ज़रूर निकालने वाले हों। सिंह राशि के जातकों को चाहिए कि यहाँ पर यात्रा संबंधी कामकाज हो या फिर कोई भी ऐसा कार्य जो कि दूरस्थ स्थान के साथ में जुड़ा हुआ हो, वहाँ पर भी अपनी वर्चुअल प्रेजेंस को टेक्नोलॉजी के मीडियम से बनाकर रखने का प्रयास ज़रूर करें। यहाँ कोई रिलेशन आपके लिए एजुकेशन की लाइफ में डेवलप हुआ था, प्रोफेशनल लाइफ में आगे चलते हुए डेवलप हुआ, किंतु छोटी-छोटी बातों से वहाँ तनाव निकल कर अब आ रहे हैं और डिमांड्स निकल कर आ रही है। खुद को ये निर्देश देने की आवश्यकता रहेंगी कि इस रिलेशन के साथ में चलना है या फिर कोई और रास्ता अख्तियार करके इसे एक सुखद मोड़ दे देना है। ये स्पष्टता अपने साथ में आप ज़रूर रखने वाले रहें। कन्या राशि के जातकों के लिए यहाँ पर स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों के अंदर थोड़ी सी दुविधाएं तीव्रगामी तौर के ऊपर निकल कर आ सकती हैं।
उससे जितना आप सावधान रहते हैं उतनी ही बेहतरी स्वयं के लिए आप स्थापित करते चले जाएंगे। भाग्य का सहयोग उस स्तर और दर्जे के साथ में नहीं है जैसा आप यहाँ पर डिमांड कर रहे थे। इसी वजह से कर्मशीलता के आधार को ज़्यादा अच्छे से लेकर चलें। नौकरी पेशा जीवन में अवकाश के दिन के बावजूद जो भी टास्क सामने आती है उसकी पूर्णता की ताकत अपने साथ में आप बनाकर रखिएगा। और जो लोग विद्रोह के साथ में चल रहे थे अब वो मुखर होकर शत्रुवत स्थितियों को निर्मित करने वाले हो सकते हैं, उससे भी आप थोड़ा सा बचने का प्रयास ज़रूर करने वाले हों। और वहीं सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि नहीं है। प्रत्येक जगह अपने हाथ आजमाने से आपको बचना चाहिए। यह समय खर्चों की अधिकता को लिए वो है, उससे बचने का प्रयास कीजिएगा। और कोई भी व्यक्ति विशेष ज़बरदस्ती आपसे किसी भी कार्य में हामी भरवाने की ओर लेकर जा रहा है, तब भी स्वयं को यहाँ नियंत्रित स्तर पर लेकर चलने का आपको प्रयास ज़रूर करना चाहिए। और यही वो समय है जहाँ पर आपके लिए भाइयों और मित्रों के साथ में कुछ कॉन्ट्राडिक्शंस निकल कर आ सकते हैं। रविवार के दिवस में उनसे मुलाकात भी होती है, तब भी आप पूरे तरीके से अपनी स्थितियों में सरलता और सौम्यता को लेकर चलने का प्रयास ज़रूर करते चले जाइएगा। बुध प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि आप यदि इवेंट मैनेजमेंट संबंधी कामकाज, सोशल मीडिया संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं, कोई भी व्यक्ति कहता है कि रुपए पैसे की स्थितियों को बाद में देख लेंगे, अभी कामकाज करने की ओर जाते हैं, ऐसी पोजीशंस के अंदर डिप्लोमेटिक रहने से बचें। आपके कार्य का हुनर आपके साथ में है, पहले एक बार रुपए पैसे की स्थितियां तय हो जाए उसके बाद में ही उस कार्य की प्रगति की ओर जाएंगे। इस मूल मंत्र को आप अपने साथ बनाकर रखने का प्रयास ज़रूर कीजिएगा। तुला राशि के जातकों के लिए यहाँ पर प्रथमतया जो क्षमताओं के साथ जुड़े हुए कामकाज होते हैं वो वृद्धि लेकर आने के साथ में सुबह के समय में ही महत्वपूर्ण अवसर की स्थितियों को निर्मित कर सकते हैं। वहां पर अपने जुड़ाव को स्थापित करके आप जरूर चलने वाले हों। शुक्र प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि इसी समय के साथ में यदि आकस्मिक धनलाभ संबंधी कोई भी अवसर आपके सामने आता है, वहां पर स्वयं को पूरे तरीके से आप जोड़ने वाले रहेंगे। आप यहाँ टेक्सटाइल संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में, वस्त्र उद्योग के किसी भी अन्यत्र गतिविधि के साथ में जुड़ाव रखकर आगे बढ़ते हैं, तब भी इस समय की जो सहयोगी स्थितियां होती है वो आपको बहुत अच्छे से आगे बढ़ाने वाली रहेगी। इस रविवार के दिवस विशेष में इस बात का खास ख्याल रखें कि जो संतान और गृहस्थ के साथ में समय बीतेगा वो जो लंबे समय से जद्दोजहद, जो इनडायरेक्ट क्लैशेस चल रहे थे, उससे आज़ाद करने वाला होगा। पुनः आत्मीयता के भाव यहाँ पर आपके लिए बनते चले जाएंगे। जिस भी कार्य के अंदर आप जुड़ते हैं उसको उपासना की स्थितियों के साथ में लेकर चलें, इतना गहराई से वहां पर स्वयं को जोड़कर चलें कि कोई और अन्य भाव वहां पर हावी रहने वाला हो ही नहीं। और वहीं एक निवेदन प्रमुख तौर पर आपसे ये भी है कि जो भी व्यक्ति विशेष आपके लिए कोई न कोई कॉन्ट्राडिक्शन को एस्टेब्लिश कर रहा था और अब उसकी शक्ल सामने आ चुकी है, एक बार उससे बातचीत करने की आवश्यकता रहेगी, समाधान आपके सम्मुख होंगे। यहाँ आप पुनः यदि शिक्षा की ओर जाना चाहते हैं, अपने नौकरी पेशा जीवन से दूर हटकर या फिर उसके साथ में आप शिक्षा को लेकर चलना चाहते हैं, ये जो दिवस है निर्णय के लिहाजा काफी हद तक बेहतर कहा जा सकता है। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए हृदय जनित रोगों से प्रथमतया सावधान रहने की आवश्यकताएं रहेंगी। यात्राएं आज टाली जाती हैं तो अच्छा है। जॉब की अप्रोच के अंदर जो ये अवकाश आपको मिला है अज्ञात भय से ग्रसित रख सकता है। सप्ताह की शुरुआत में क्या होगा, पूरे ही सप्ताह क्या होगा, त्योहारी समय नज़दीक है, नौकरी पेशा जीवन में कोई और संकट तो नहीं है, इन बेसलेस फियर से आज़ाद रहने का आप प्रयास ज़रूर करें। प्रथमतया ये व्यापारिक जीवन के अंदर कोई भी बड़ी पूंजी निवेश के निर्णय के साथ में आपको चलने से बचना चाहिए। शाम के समय के बाद में कोई भी ऐसा निर्णय आता है तब तो फिर भी ठीक है, इसके अलावा आप थोड़ा सा सोचें, समझें, विचार करें, फिर ही आगे बढ़ें। माता के स्वास्थ्य को लेकर बनी हुई चिंताएं अब धीरे धीरे यहाँ पर कम होती चली जाएंगी। और वहीं सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज हो गया, व्हीकल संबंधी कोई भी कामकाज हो गया, भले ही वो कॉमर्शियल की एक तरह से कैटेगरी में आ रहा हो या फिर लग्जरी की कैटेगरी के अंदर आ रहा हो, आपके लिए यहाँ पर उस कार्य क्षेत्र के साथ में भाग दौड़ रह सकती है और वैसे ही मुनाफे सम्मुख आपके लिए बनते चले जाएंगे। और रचनात्मक क्षेत्र के साथ मंगल प्रधान राशि के जातक यदि जुड़े हुए हैं तब भी आप स्वयं के लिए इस दिवस विशेष को बेहतर मानकर चल सकते हैं। परिणामों की गतिविधियों के अंदर उजास लगातार रहने वाली होगी। जीवन के प्रबंधन के ऊपर खासे हद तक आपको एक तरह से गौर करने की आवश्यकता है कि हम किस तरह से डिसिप्लिन के अप्रोच को अपनाकर चलने वाले यहाँ पर हो सकते हैं। मंगल प्रधान राशि के जातकों के लिए यहाँ एक महत्वपूर्ण बात और भी निकल कर आती है, वो ये कि जो आप दोस्तों के साथ किसी भी कामकाज की शुरुआत कर चुके हैं और अब वो एक तरह से अनमने आधार पर चल रहे हैं, लग रहा है कि उनका इंटरेस्ट नहीं बचा है, तो एक स्ट्रेट फॉरवर्ड डिसीजन लेने की आपको रिक्वायरमेंट रहेगी कि हम अकेले इस काम को संभालेंगे, किसी और की एक तरह से आवश्यकताओं के साथ में नहीं रहेंगे। वो एक अलग ताकत आपके साथ यहाँ गतिमान रहने वाली होगी। धनु राशि के जातकों के लिए यह समय पराक्रम में वृद्धि करने वाला होगा और वहीं पर यात्रा संबंधी कामकाज आपके लिए एक अच्छी अप्रोच को लेकर आ रहे हैं। यहाँ जो भी कार्य आप हाथ में लें उसकी पूरी ही जो एग्जीक्यूशन की अप्रोच आती है वहाँ तक खुद को पूर्णतया जोड़कर रखने का प्रयास कीजिएगा।
इसी समय अंतराल के अंदर धनु राशि के जातकों को चाहिए कि कंठ और वाणी संबंधित कामकाज में जिस अधिकार के साथ में आप चल रहे हैं उसको पूर्णतया जीवन के अंदर अंगीकार करके चलते चले जाना चाहिए आपको, और यही आध्यात्मिक चिंतन में लगातार वृद्धि रहेगी जो मन को संतोष के भाव देती चली जाएगी। बृहस्पति प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि जो ये समय अंतराल आपके सामने बना हुआ है इसके अंदर शत्रु हावी नहीं है, उनको ज़बरदस्ती कोई भी बात कहकर निमंत्रित करने का प्रयास आप बिल्कुल भी नहीं करें। यहाँ ऋण देने और लेने संबंधी निर्णय के अंदर सावधानी बरतें। निवेश की किसी भी प्रक्रिया को अपनाना चाहते हैं उस लिहाजा ये दिन आपके लिए पॉजिटिव रिफ्लेक्शंस को सामने रखने वाला रहेगा। पारिवारिक जनों को कहीं पर भी सहयोग की एक तरह से ज़रूरत हो, आप पहले व्यक्ति रहें जो वहाँ अपनी प्रेजेंस को एस्टेब्लिश करने वाले हों। किसी भी गैजेट को खरीदने की ओर जाना चाहते हैं तो अपनी बजट की अप्रोच को बहुत अच्छे से आप यहाँ पर ख्याल रखकर चलिएगा। जोशो खरोश के अंदर व्यक्ति निर्णय तो लेता है, किंतु कितनी आवश्यकता है ये निर्णय प्रक्रियाधीन आप करके चलने वाले रहें। छोटी छोटी बातें जो कई बार जीवन के भीतर आती है, परेशान करती है और मन को घाव दे जाती है, उससे हम कितना संभलते हैं, कितनी इग्नोरेंस के अप्रोच को अपनाकर चलते हैं, वस्तुतः ये महत्वपूर्ण स्थिति रहेगी। मकर राशि के जातकों के लिए यहाँ पर धनागमन की स्थितियां लगातार बढ़ रही हैं। इसी के साथ जो लंबे समय से छोटी-छोटी परेशानियां काबिज थी वो अभी भी बढ़ने का कार्य कर सकती हैं, उनसे भी आप संभलिएगा। फाइनेंशियल गेन है किंतु परेशानियां भी उसी सिरे के साथ में चल रही है, तो यहाँ पर एक सिमेट्रिकल फ्लो को एस्टेब्लिश करके चलें आप। दोपहर के समय आलस्य की स्थितियों से बचें। आपको लग रहा है कि अगले सप्ताह की स्थितियों में जो कामकाज का भार है इस रविवार के दिवस में दो घंटों से कम किया जा सकता है, एकांत भी है, ऊर्जा भी है, किंतु आलस्य भी है, तो आलस्य को हावी नहीं होने दिया जाए, कामकाज को प्रखर आधार के साथ में लेकर चला जाए। इस मूल मंत्र को अपने साथ में बनाकर रखने का प्रयास जरूर करें। यहाँ जो भी प्रकाश संबंधी कामकाज होते हैं व्यवस्थित वृद्धि के सरोकार आपके सम्मुख रखते चले जाएंगे और वहीं थ्रॉट इन्फेक्शन को रिलेट करती हुई प्रॉब्लम से और साथ ही साथ माइग्रेन संबंधी समस्याओं से यदि आप जूझ रहे हैं तो वहाँ पर भी खुद को पूरे तरीके से आप संभालने का प्रयास करते चले जाइएगा। मकर राशि के जातकों से हम निवेदन करना चाहेंगे कि विदेश संबंधी कार्यों के साथ में आपका हस्तक्षेप रहा है, कोई व्यक्ति आपको पूरे तरीके से भरोसे के साथ में लेकर चल रहा है, तब भी लगातार उससे चर्चा होती रहे। जिस कामकाज के साथ में हम जुड़ रहे हैं उसके अनुभवों के लिए कितनी स्टडीज़ को लेकर चल सकते हैं, कितना खुद को एक तरह से लेखन की ओर लेकर चल सकते हैं, पॉइंट्स बना सकते हैं, ये सब कुछ अपने साथ आप बनाकर चलिएगा। एक निवेदन और भी है आपसे कि आजीविका का कोई भी नया माध्यम आप विकसित करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी अपने फ्लो को एक तरह से थोड़ा सा धीमापन रखवा कर आप चलने का प्रयास कीजिएगा। त्वरित गति के साथ आगे बढ़ने से आपको पूर्णकालिक तौर के ऊपर यहाँ संभलने की कोशिश करनी चाहिए। कुंभ राशि के जातकों के लिए आत्मविश्वास में वृद्धि रहेगी। छोटी छोटी बातों से जो परेशानियां निकल कर आ रही थी उससे अब आप धीरे धीरे आज़ाद होते चले जाएंगे। ये एक महत्वपूर्ण स्थिति है और वहीं आप इस बात पर भी पूर्णतया गौर करके चलिएगा कि लंबे समय से अटके हुए कार्य किसी व्यक्ति विशेष की वजह से ऐसे दोराहे के ऊपर खड़े थे, तो आज उस व्यक्ति से चर्चा करके खुद की स्थितियों को स्पष्ट करना, अपनी भूमिका को रखना और उसके बाद में उस कामकाज की क्लैरिटी को लेकर चलना, ये आवश्यक रहेगा। शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि के जातकों को चाहिए कि यहाँ पर जो भाग्य का सहयोग आपके लिए बना हुआ है उसका पूरे तरीके से फ़ायदा उठाते हुए चलिएगा। आप नौकरी पेशा जीवन के साथ पुनः स्टडीज़ की ओर जाना चाहते हैं, किसी भी स्टार्टअप की शुरुआत करना चाहते हैं, त्योहारी समय में उस स्थिति को एग्जामिन करना चाहते हैं, उस लिहाजा रविवार का ये दिवस विशेष निर्णय लेने के लिहाजा उत्तम है। सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक की ओर जाते हैं, किसी और ऐसे ही रूटीन को फॉलो करते हैं, कोई भी छोटे मोटे स्तर पर चोटिल होने वाली स्थितियां सामने निकल कर नहीं आए, उससे आप सावधान रहें। अनौपचारिक तौर के ऊपर हो रही मुलाकातें बहुत बड़े परिवर्तन जीवन के भीतर लेकर आने वाली हो सकती है, उसको भी अपने साथ आप जोड़कर रखने का प्रयास ज़रूर करें। कुंभ राशि के जातकों को चाहिए कि जहां पर भी थकान हावी होने लगे, खुद को कुछ देर के लिए रुचिकर कार्य में पुनः जुड़ें और उसके बाद में ऊर्जावान होकर उसी कार्य के साथ में संलग्नित होते चले जाएं। यहाँ कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज के साथ आप जुड़े हुए हैं, यहाँ ऑयल संबंधी किसी भी फील्ड स्पेसिफिक के साथ में आपका जुड़ाव रहा है, तब भी ये समय आपके लिए सहयोग की गतिविधियों को प्रतिध्वनित करता चला जाएगा। मीन राशि के जातकों के लिए यहाँ पर प्रथमतया मानसिक चिंताएं आकस्मिक तौर पर निकल कर आ सकती है, उससे आप पूर्णतया खुद को संभालने की ओर जाएं और इसी के साथ में विदेश संबंधी कार्यों में रुचि आपके लिए बढ़ती चली जाएगी। काफ़ी कुछ नया सीखने को भी यहाँ पर मिलेगा। यहाँ यात्रा संबंधी कार्यों के अंदर जो धैर्य आपने स्थापित किया है, अंततोगत्वा दो से तीन दिनों के बाद में वो भी बेनिफिट देने वाला होगा। भाग्य का सहयोग नहीं है, रिस्क लेने से बचें और वहीं संतान और गृहस्थ के स्वास्थ्य का प्रमुख तौर के ऊपर आप ख्याल रखकर चलने वाले हों। मीन राशि के जातकों को चाहिए कि धैर्य महत्वपूर्ण पूंजी है आज की। कोई भी रिएक्टिव करने की ओर आपको लेकर जा रहा है, कोई भी आपको बारंबार आलोचनाओं की ओर लेकर जा रहा है, तब भी आप प्रसन्न मुद्रा के साथ में रहते हैं। खुद की गंभीरता के साथ में लोगों के सामने आना घातक हो सकता है। लोग उसको आपकी कमजोरी समझकर फायदा उठाने वाले हो सकते हैं, उससे आप पूर्णतया संभल कर चलने वाले जरूर रहें।
यहाँ मीन राशि के जातकों से निवेदन है कि जो आनंद की प्राप्ति आपको अपने कार्यों के साथ में हो रही है उसको पूर्णतया जीवन के भीतर जोड़ने का प्रयास कीजिएगा। हालांकि सोच के साथ में संघर्ष हैं, चिंताएं हैं, किंतु जहां कर्म के साथ में आप जुड़े वहां अंततोगत्वा आनंद प्राप्त होता चला जाएगा। ऋण संबंधी स्थितियों के अंदर निर्णय में काफी सोच विचार कर ही आप आगे बढ़िएगा। तो ये था 17 OCTOBER 2021 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।